Hello friends and welcome to the Exams Made Simple. तो शुरू करते हैं 26 नवंबर 2021 का The Hindu Newspaper. वीडियो पसंद आता है तो please do like it and do share it among your friends. नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट में आपको हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की और हमारे प्लान्स की लिस्ट मिल जाएगी। आप अगर ज्वाइन करना चाहते हैं तो लिंक से आप ज्वाइन कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं पहले आज के सवालों के साथ। पहला सवाल है, Kuthi Yankti is a tributary of which of the following rivers. तो Kuthi Yankti is tributary of which of the following rivers? Options are, first is Mandakini, second is Kali, third is Pindar, fourth is, uh, Tons. तो आपको बताना है कुथी युंगती में से किसकी ट्रिब्यूटरी है। Second is with reference to G sat seven. अब जी सैट सेवन सैटेलाइट के रिगार्डिंग दो स्टेटमेंट्स दिए हैं। पहला स्टेटमेंट कह रहा है it was launched for the Indian Navy to monitor the Indian Ocean region and provide real time data to all the Indian submarine, warship and aircrafts. दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है it's also known as Rukmini, इसको रुक्मिनी भी कहा जाता है, ये कह रहा है। तो आपको बताना है इनमें से कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है, गलत स्टेटमेंट कौन सा है। One only, two only, both या none. Question number 3, which of the following country has planned a dedicated bitcoin city? इनमें से कौन सी कंट्री है जिसने कि एक planned dedicated bitcoin city, uh, plan की है? तो options are the USA, Mauritius, El Salvador या UK. These are the three questions, तीनों ही बहुत आसान क्वेश्चन है। I hope you people will try to answer this question. Attempt कर लीजिएगा और मुझे जरूर बताइएगा कितने क्वेश्चन आपके सही थे। मैं आपको आंसर एक एक करके बता देता हूँ। पहले सवाल का आंसर है बी, काली रिवर। दूसरे का आंसर है D, none of the above. दोनों स्टेटमेंट सही है। एक्चुअली 2013 में इसको लॉन्च किया गया था जी सैट सेवन को, और ये रुक्मिणी के नाम से याद रखिएगा, इसका नाम है Rukmini. This is the name Rukmini and it was launched for the Indian Navy to monitor the Indian Ocean region and provide real time data uh, to all the Indian submarines, warships and aircrafts. ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो I hope you got clarity regarding that as well. इसके अलावा जो ये तीसरा सवाल है, इसका, इसका आंसर तो आप सबको पता होगा, इसका आंसर है एल सल्वाडोर। यही कंट्री जिसने कि पहली, अ, लीगल बिटकॉइन भी रिलीज की थी, है ना, लीगल, लीगल टेंडर के रूप में बिटकॉइन को भी कहा था, और यही कंट्री है जो कि एक बिटकॉइन सिटी को भी लॉन्च करने वाली है। तो El Salvador will be the answer for that. I hope you got clarity. ठीक है, आगे मूव करते हैं न्यूज एनालिसिस पार्ट में। तो पहली जो न्यूज है फ्रंट पेज की न्यूज है, government to revisit the income criteria for the EWS quota. अब ईडब्ल्यूएस कोटा आप सबको पता है कि ये इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन का कोटा है जो कि 10% का दिया गया था जनरल कैटेगरी में जो, अ, लोग रहते हैं, लेकिन इकोनॉमिकली वीकर लोग हैं इनको दिया गया था। एंड, अ, यहाँ पे जो इनकम क्राइटेरिया है वो ये है अभी तक 8 लाख रुपए का। अगर आपको, अ, पता है तो मैं नहीं पता तो बता दूं, ईडब्ल्यूएस कोटा में जो भी इनकम कैटेगरी है वो 8 लाख रुपीस थी और ये फैमिली इनकम थी। ये याद रखिएगा, ये इंडिविजुअल इनकम नहीं, ये फैमिली इनकम है। जब आप, अ, अ, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पढ़ेंगे, ये अगर आपको ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट बनवाना रहता है तो आपको तहसीलदार ऑफिस में जाकर के अपना काम करवाना रहता है, तहसीलदार के ऑफिस में जाकर आप करवाते हैं। आपकी फैमिली इनकम जो रहती है वो 8 लाख रुपए से कम होनी चाहिए। आपका जो घर होना चाहिए, रेसिडेंशियल फ्लैट होना चाहिए या घर होना चाहिए, वो 1000 स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। प्लस आपके पास एक पाँच एकड़ से ज़्यादा आपकी फैमिली के पास लैंड नहीं होना चाहिए। तो ये कैटेगरीज अलग अलग हैं, है ना। मैं आपको एमपी का ये बता रहा हूँ, जो भी जो मुझे बेसिकली पता है। अब हो सकता है स्टेट वाइज अलग नॉर्म हो, लेकिन ये एलिजिबिलिटी यही है एमपी की। मैं बता दूँ कि पाँच एकड़ से ज़्यादा आपके पास लैंड नहीं होना चाहिए, आपके पास एक हज़ार स्क्वायर किलोमीटर से ज़्यादा का फ्लैट नहीं होना चाहिए, घर नहीं होना चाहिए, और आपकी फैमिली की जो इनकम है ईयरली वो आठ लाख रुपए से ज़्यादा की नहीं होनी चाहिए। तो this is the thing. अब इसी जो क्राइटेरिया है ना, इसी को रिविजिट करने की बात की जा रही है कि इनकम क्राइटेरिया जो आठ लाख रुपए रखा गया है इसको रिविजिट किया जाए। तो यूनियन गवर्नमेंट ने कंसीडर किया है ये कि अब इसको हम रिविजिट करेंगे। एक्चुअली नीट के एग्जाम के दौरान बहुत सारे बहुत सारे पिटिशंस फाइल किए गए थे, उनके बेसिस पे भी डिसाइड किया गया है कि जो मतलब कि keeping in view of the article 15 of the Indian constitution and इसके अलावा जो वन हंड्रेड थर्ड अमेंडमेंट एक्ट है, उन सारे के व्यू में हम ये चीज़ करेंगे कि आपका क्या इनकम क्राइटेरिया रखना चाहिए। That is a thing which is there, है ना। अब वैसे भी सही बात है कि आठ लाख, अब देखो क्या करता है सुप्रीम कोर्ट और किस तरीके से इसको जस्टिफाई करते हैं, है ना। अदरवाइज let's see कि क्या होता है, ठीक है। पर ठीक है, मेरे हिसाब से तो आठ लाख भी फैमिली की इनकम आठ लाख रुपए बहुत ज़्यादा नहीं है। आठ लाख रुपए आजकल तो मुझे लगता है कि इतना ज़्यादा, इतनी ज़्यादा महंगाई है और इतनी ज़्यादा चीज़ें बढ़ रही कि आठ लाख कुछ भी नहीं है ना। रियलिटी अगर आप देखो तो मैं बता रहा हूँ आपको कि एक ज़माना ऐसा था जब एक रुपये दो रुपये में चीज़ें मिल जाती थी, और आज की वही अगर आप बात करेंगे तो आज मतलब कि लोग सौ रुपये, दो सौ रुपये, तीन सौ रुपये, तीन तीन सौ रुपये में चीज़ें नहीं आ पा रही है ना। That is the thing which is important. और ये आपको one hundred and third amendment act वैसे पता होगा, one hundred and third amendment act ही ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का है, है ना। तो याद रखिएगा कि अगर आपसे कभी पूछे कि one hundred and third constitutional amendment act किस चीज़ के रिगार्डिंग किया गया था, तो ये आपका किया गया है किसके लिए, ये आपका किया गया है ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए, ठीक है ना। That is the thing which is important. और अगर आपसे कोई पूछे कि वन हंड्रेड एंड सेकंड किसके लिए किया गया था, तो आपको पता है होना चाहिए कि the power of the states to identify socially educationally backward classes, है ना। तो ये जो national commission for backward classes है उसके लिए हंड्रेड एंड सेकंड अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था, national commission for backward classes के लिए। तो हंड्रेड एंड सेकंड भी आप थोड़ा सा याद पूछ लेता है ना आजकल, तो इसको ये इसलिए मैंने आपको बता दिया कि hundred and second national commission for backward classes और आपका जो हंड्रेड एंड थर्ड है वो ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के लिए। और इसके अलावा अगर आपको इसके पहले भी था I think GST का भी है शायद, इसके पहले वाला जीएसटी का है। तो अगर आप लोग आप लोग को पता हो तो बताइएगा ना। वैसे मेरे हिसाब से जीएसटी का है hundred and first constitutional amendment act दो वो आया था I think 2016 में, है ना। ये भी आप लोग देख लीजिएगा कि हंड्रेड एंड फ़र्स्ट आया था 2016 में and that was regarding the GST. तो ये भी, ये तीन मैंने बता दिया, hundred and one, hundred and two, hundred and three आपको बता दिया। अगली न्यूज़ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, bring bring in the three rate GST structure. तो ये अब एक आपको बता दूँ N I P F P है, N I P F P जिसका फुल फॉर्म है national institute of public finance and policy. याद रखिएगा, national institute of public finance and policy, ये एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है, ऑटोनॉमस थिंक टैंक है, लेकिन इसको बैकिंग मिलती है फिनेंस मिनिस्ट्री द्वारा। याद रखिएगा, ये वैसे तो एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है, लेकिन इसको बैकिंग कौन देता है? फिनेंस मिनिस्ट्री देती है। एंड इसने basically N I F P F P ने अभी एक सजेशन दिया है कि आप ये जो चार टैक्स स्ट्रक्चर है, अभी अभी क्या है, अभी four major tax rate structure चल रहा है, फाइव परसेंट का टैक्स रेट चल रहा है, बारह परसेंट का टैक्स रेट चल रहा है, अठारह परसेंट का चल रहा है और अट्ठाईस परसेंट का चल रहा है ना, चल रहा है ना। तो इन्होंने कहा है कि भैया आप एक काम करो कि instead of having these four tax rate structures, आपको क्या करना चाहिए कि आप इसको थ्री टैक्स रेट स्ट्रक्चर्स में कन्वर्ट uh, कर लो। अब थ्री में क्या होगा, तो इसमें तीन रेट सजेस्ट किए, एट परसेंट जो कि मिनिमम फाइव परसेंट से ज़्यादा है, दूसरा है पंद्रह परसेंट जो कि बारह परसेंट से ज़्यादा है लेकिन अठारह परसेंट से कम है, और तीसरा है अट्ठाईस परसेंट जो कि ये तीसरा है तीस परसेंट जो कि अट्ठाईस परसेंट से ज़्यादा है, ठीक है ना। तो अगर आप देखें तो इस तरीके के तीन टैक्स रेट स्ट्रक्चर्स इन्होंने बताए हैं। पाँच परसेंट को जो मिनिमम टैक्स स्ट्रक्चर था पहला वो पाँच परसेंट का था, उसको हटा करके आठ परसेंट बोल रहे हैं। बीच में दो थे बारह और अठारह, तो इनके बीच का पंद्रह कर दिया और अट्ठाईस की जगह तीस कर दिया। तो इन्होंने कहा कि अगर आप इस टैक्स स्ट्रक्चर को फॉलो करते हैं तो आपका जो कहना चाहिए कि जो रेवेन्यू है वो कम नहीं होगा एंड ज़्यादा रेशनल रहेगा ये टैक्स स्ट्रक्चर। तो N I P F P याद रखिएगा, national institute of policy of public finance and policy, national institute of public finance and policy, इसने इसको बैकिंग कौन देता है? फाइनेंस मिनिस्ट्री बैकिंग देती है, और इसने जीएसटी के रिगार्डिंग ये तीन टैक्स स्ट्रक्चर भेजा है। एक्चुअली में है क्या कि अभी जीएसटी काउंसिल ने एक ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स जिनको हेड कर रहे हैं कर्नाटका के सीएम बसवराज एस बोम्मई, उनके अध्यक्षता में एक कमेटी बनाई गई है जो कि rationalise rationalising of the tax structure under GST कर ही रही है। ऑलरेडी एक कमेटी है जिसको आपके हेड कौन कर रहे हैं? CM Basavaraj S Bommai, Karnataka CM, ये इसको हेड कर रहे हैं और इनके अंतर्गत ये कमेटी ऑलरेडी बनी हुई है। तो इसी कारण से ये N P I F P का जो सजेशन है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि हो सकता है कि इस सजेशन को इंक्लूड किया जाए एंड उसके बाद देखा जाए। तो ये इस देखो इस तरह से उन्होंने कहा कि करंट जो जीएसटी स्ट्रक्चर है पाँच परसेंट और पॉसिबल रेवेन्यू न्यूट्रल रेट जो है वो आठ परसेंट।
बारह और अठारह को मर्ज करके अब एक पंद्रह परसेंट का स्ट्रक्चर बना दिया जाएगा। और पहले डीमेरिट गुड्स के लिए अट्ठाईस परसेंट था, अब इन्होंने तीस परसेंट कर दिया है, ठीक है ना। तो that is the thing which is important. I hope you got clarity regarding that, ये आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है ना। और ये रेवेन्यू न्यूट्रल रेट्स है, मतलब कि निर्मला सीतारमण जी को ये लग रहा था कि रेवेन्यूज ना घट जाएं और आ, तो इसके लिए उन्होंने बोला कि भैया रेवेन्यू न्यूट्रल रेट्स कुछ इस तरीके से आप कर सकते हैं अगर आप देखें तो, है ना। So that is the thing. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम है। तो rupees ten thousand crore more allotted for the MNREGA. तो फाइनेंस मिनिस्ट्री ने फाइनली सुन ली है और मनरेगा के लिए दस हज़ार करोड़ और आ, कर दिए हैं। मैंने कल भी आपको रिपोर्ट में बताया था कि मनरेगा जो स्कीम है उसके अंतर्गत इस बार चौंतीस हज़ार करोड़ का बजट एलोकेट हुआ था, थर्टी फोर थाउजेंड करोड़ का एलोकेट हुआ था, और most of that has been spent in paying the earlier dues. पहले के ड्यूज को पे करने में इतना चला गया, तो नया पैसे की बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी और ऐसे में ये सारी चीज़ें देखते हुए, है ना, तो उन्होंने दस हज़ार करोड़ और एलोकेट कर दिए हैं। So that is a very good thing, है ना। आगे मूव करेंगे और देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है जिनके बारे में हमको डिस्कस करना है। तो you can move ahead with me. Scorpene class submarine INS Vela joins the navy. तो अब नेवी को ज्वाइन कर लिया है आईएनएस वेला ने, which is the fourth Scorpene class conventional submarine. Scorpene class क्या एक्चुअली फ्रांस की होती है। स्कॉर्पियन क्लास जो होती है ना, ये फ्रांस से लिया गया है, फ्रांस बनाती है इनको, और वहाँ पे एक कंपनी है डी सी एन एस, वो इसको बनाती है, स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन्स बनाती है। वहीं से हमने ये आइडिया लिया था कि स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन बनाएंगे। और ये चौथी है, INS Vela is the fourth one in that list, चौथी है उस लिस्ट में। और Vela has taken the make in India spirit a notch higher with the fitment in in indigenised battery cells which power a very silent permanently magnetized uh, propulsion uh, motor. तो ये propulsion motor को पावर देने के लिए जो इन्होंने यूज़ किया है वो पूरा इंडिजनाइज्ड बैटरी सेल्स यूज़ किए हैं, इंडिजनाइज्ड बैटरी सेल्स यूज़ किए इसमें। And construction of this submarine commenced with the first cutting of steel on July 14, 2009. तो 2009 से इसका बनना शुरू हुआ था एंड वेला के नाम से इसको 6 मई 2019 को लॉन्च किया गया था, है ना। ये आपको याद रखना है। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि भैया एक बात बताओ कि ये तो चौथी है तो बाकी के तीन कौन सी है, तो वो मैं आपको बताता हूँ। पहले एक, एक फैक्ट और यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, four French Scorpene submarines and indigenous nuclear ballistic missile submarine. तो इंडिया की न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन जो उसका नाम है आईएनएस अरिहंत, इसको याद रखेगा। इंडिया की, इंडिया की क्या है ये, न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन है। इंडिया की न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन है और इसका नाम क्या है, अरिहंत नाम है, ठीक है ना, that is the thing. अब वेला जो कि चौथी है, उसके अलावा बता दूं वेला के बारे में एक फैक्ट कि वेला जो नेम दिया गया है तो it is named after Indian fish belonging to stingray family.
स्टिंगरे फैमिली की एक फिश है जिसके नाम पे ये वेला नाम रखा गया है। And the crest depicts the fish swimming across the blue sea. तो इसका जो क्रेस्ट है वेला का, जब आप क्रेस्ट देखेंगे तो वो आपको दिखेगा कि it is just like a fish swimming in the swimming in the sea, ठीक है ना। The submarines mascot is the Subray, मतलब वही सब stingray, which is an amalgamation of the submarine and stingray. तो सबमरीन और स्टिंगरे के मिला करके सबरे इसका मैस्कट रखा गया है। The mascot is named as Sub Ray, which is the amalgamation of submarine and the stingray, ठीक है ना। तो that is the thing which is important. ये दोनों का मेटामॉर्फोसिस दिखाता है। मेटामॉर्फोसिस मतलब कि दोनों को, uh, दोनों किस तरीके से मिल रहे हैं। The concept of stingray is added to the submarine. Stingray का कंसेप्ट जो है वो सबमरीन में ऐड कर दिया गया है ना, क्योंकि फिश के ऊपर नेम्ड है ये, इसीलिए इसको सब रेस का मैस्कट रखा गया। तो ये आपको पता होना चाहिए। आईएनएस वेला के अलावा जो पहला था, फर्स्ट सबमरीन थी इस, इसकी, तो वो आईएनएस कैलवरी थी जो कि 2017 में कमीशन की गई थी। दूसरी थी आईएनएस खंडेरी जो कि 2019 में आई थी। फिर तीसरी आई थी आईएनएस करांज, ये भी याद रखेगा। पहली थी आईएनएस कैलवेरी, दूसरी थी आईएनएस खंडेरी। खंडेरी एक आइलैंड है वैसे जिसमें जो कि शिवाजी के, के लिए काफ़ी फेमस है, है ना, छत्रपति शिवाजी महाराज के लिए काफ़ी फेमस है। और ये तीसरी थी आईएनएस करांज, करांज दो हज़ार वन इन करांज, एंड ये मार्च 2021 में आया था। एंड फिफ्थ जो फोर्थ जो है वो वेला है, फिफ्थ जो है वो वागीर है, fifth will be Vagir and Vagir थी। एंड इसके अलावा एक और है अंडर ट्रायल है वागशीर, ओके याद रखेगा, अंडर ट्रायल है वागशीर। तो वागीर, वागशीर और वेला, ये तीन और याद रखना है आपको। तो कैलवरी, करांज और खंडेरी ये तीन थे, वागीर, वागशीर और वेला ये तीन और नाम है। तो I hope you got clarity regarding that. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम है। तो N F H S says women outnumber men. तो ये कल मैंने आपको बताया था, अगर कल आपको याद हो मेरा न्यूज एनालिसिस, तो कल आपको मैंने बताया था कि इस बार जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का जो फिफ्थ एडिशन रिलीज हुआ है, बाकी चीज़ें जो रिलीज हुई हैं उसमें ये पता चला है कि 1020 फीमेल थी in compare to 1000 male. तो ये पहली बार ऐसा हुआ है कि इतना ज़्यादा हाई आउट नंबर किया है विमेन ने मेल। और ये एक और चीज़ मैंने आपको कल बताई थी कि ये केवल और केवल इन दो सालों का डेटा है, मतलब कि 2019 से 21 का डेटा है, ये उसके अलावा का डेटा नहीं है, है ना। क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आ, ये सेंसस वाला डेटा मत मान लेना कि सेंसस का डेटा पूछो और आप इसको उस तरीके से पुट फॉरवर्ड कर दो, है ना। तो ये कुछ नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में जो स, स, आया है वो कुछ इस तरीके से आया है कि देखो स्टेट्स देखो, पंजाब में जैसे आप देखोगे तो रेड लाइट है, रेड लाइट है मतलब कि अभी भी वहाँ पे वीमेन का नंबर 950 से कम है, ठीक है। पंजाब में हो गया आपका, फिर आपका इधर साइड जो हिमाचल वाला रीजन है उसमें भी आपका कम दिख रहा है, है ना। एंड इसके अलावा जब आप नीचे आओगे, नीचे आओगे हरियाणा वाले, पंजाब और हरियाणा वाले रीजन में कम है। दूसरा बस पंजाब हरियाणा वाले में कम है, थोड़ा सा जम्मू जम्मू वाले पार्ट में कम है, ठीक है ना। ये तीन पार्ट में कम है। आ, बिल्कुल ग्रीन किसमें किसमें, तो यूपी में ग्रीन चल रहा है, देखो यूपी में ग्रीन चल रहा है, अच्छी बात तो ये है। और बिहार में ग्रीन चल रहा है, राजस्थान में ग्रीन चल रहा है, फिर आपका छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, इधर साइड तेलंगाना, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, महाराष्ट्र में तो नहीं चल रहा है, ठीक है ना, कर्नाटका, इन सब जगहों पे बिल्कुल मतलब कि वन थाउजेंड से ज़्यादा चल रहा है। और वन थाउजेंड, ये नाइन फिफ्टी से वन थाउजेंड कहाँ कहाँ चल रहा है, तो कि थोड़ा नोट कर लेना इसको याद, नाइन फिफ्टी से वन थाउजेंड चल रहा है गुजरात में, मध्य प्रदेश में, महाराष्ट्र में, और इधर साइड थोड़ा आपका ये अरुणाचल प्रदेश वाला रीजन है, ये सिक्किम वाला रीजन है, यहाँ पे चल रहा है। तो इस तरीके से थोड़ा इसको भी बना करके रख लेना अपने दिमाग में, है ना, इसको मिस मत कर देना चीज़ों को, क्योंकि यूपीएससी अगर आपसे पूछ लेगा तो ये भी पूछ सकता है कि इनमें से कौन से हैं जो नाइन फिफ्टी से ज़्यादा के हैं, कौन से हैं जो हज़ार से ज़्यादा के हैं ना। तो ये मैप काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। I hope you got clarity. आगे मूव करते हैं, panel setup for community kitchen. ये थोड़ी इतनी इंपॉर्टेंट न्यूज़ नहीं है, तो काफ़ी स्टेट्स के फूड सेक्रेटरीज को मिला करके कम्युनिटी किचन का आइडिया जो है वो स्टार्ट करना चाहते हैं ना, तो that is the thing which is important. लेकिन मैं आपको आप आगे बता दूं, Russia puts into orbit classified military satellite. अब रशिया ने एक क्लासीफाइड मिलिट्री सैटेलाइट जो है वो स्पेस पे रखी है, ठीक है ना। अब कई लोग कह रहे हैं कि तुंद्रा सैटेलाइट है, टुंद्रा सैटेलाइट है, तो मैं थोड़ा पहले आपको बता दूं कि what is a Tundra satellite, ये काफ़ी न्यूज़ आपको सुनने में आएगी। तो तुंद्रा सैटेलाइट को ई के एस भी कहा जाता है, यानी एडिनाया कॉस्मी चेक्स, कॉस्मी चेस्काया सिस्टेमा, याद रखेगा। ई के एस का फुल फॉर्म क्या है, एडिनाया कॉस्मी चेस्काया सिस्टेमा, ये है। ये तुंद्रा सैटेलाइट को ई के एस भी कहा जाता है। ये वो सैटेलाइट है which is the next generation of Russian early warning satellite. ये नेक्स्ट जनरेशन रशिया की अर्ली वार्निंग सैटेलाइट्स हैं जिनको वो रिलीज कर रहा है to replace the existing U S K and U S K M O early warning satellites. तो अभी जो अर्ली वार्निंग सैटेलाइट्स वहाँ यूज होती हैं वो है U S K and U S K M O, ठीक है ना। तो इनको रिप्लेस करके वो basically Tundra E K S satellite systems को रिलीज कर रहे हैं। इसीलिए इसके अंतर्गत छः सैटेलाइट्स ऑलरेडी प्लान्ड और ऑर्बिट कर रही हैं, है ना। छः, छः करनी है टोटल और चार ऑलरेडी कर रही हैं, ठीक है ना। तो that, that has already been launched in 2015, 2017, 2019, ठीक है ना। इसके अलावा एक क्यूपोल नाम की चीज़ और है, क्यूपोल का भी अब इन्होंने क्या किया इस न्यूज़ में, क्यूपोल ऐसे लिख दिया है बस, क्यूपोल is also, कहीं कोई इसका रेफरेंस नहीं दिया है। तो मैं आपको बता दूं, Kupol is basically to detect the launches of ballistic missiles and track them to their landing site, ठीक है ना। तो याद, ये आपको याद रखना कि क्यूपोल क्या है, it is design to detect the launch of ballistic missile. Ballistic missiles के डिटेक्ट्स को लॉन्च कर, लॉन्च को डिटेक्ट करता है एंड उनको, उनका जहाँ लैंडिंग साइट है जो इस सब, इन सारी चीज़ों को ट्रैक भी करता है। तो ये क्यूपोल का काम हो गया। तो ये भी थोड़ा सा आपको पता होना चाहिए, या आपने देख लिया। यहाँ ओपेक प्लस का नाम आया कि चाइना जो है वो थोड़ा ताला टा, कल मैंने आपको न्यूज़ बताई थी कि इंडिया अपने ऑयल रिजर्व से ऑयल रिलीज़ करेगा ताकि डिमांड सप्लाई बैलेंस हो जाए और फिर उस प्राइसेस जो है कम हो जाए। फिर मैंने आपको बताया कि यूएस भी ऐसा करेगा और चाइना भी करेगा। अब चाइना जो है वो टालम टोल कर रहा है कि देखते हैं करेंगे कि नहीं करेंगे, ये सारी चीज़ें हैं। प्राइजेस तो देखो हर जगह बढ़ रहा है, यूएस में भी लगभग साठ परसेंट तक प्राइस बढ़ चुके हैं गैसोलीन के, तो उनको भी रिलीज़ करना है तो वो तो रिलीज़ करेंगे। चाइना थोड़ा टालम टोल कर रहा है। मैं थोड़ा सा आपको ओपेक प्लस के बारे में बता दूं। ओपेक प्लस मतलब कि दस और कंट्रीज हैं। देखो ओपेक में तेरह कंट्रीज हैं, ठीक है ना, याद रखिएगा ओपेक में तेरह कंट्रीज हैं, ठीक है, क्योंकि इक्वाडोर बाहर हो गया, ये सारी कंट्रीज बाहर हो गई, कतर I think बाहर हो गया, तो कतर इक्वाडोर के बाहर होने के बाद वो तेरह कंट्रीज बचती हैं। तो अब कुल मिलाकर के ये तेरह कंट्रीज हैं। इन तेरह में से ग्यारह कंट्रीज और दस और कंट्रीज, ठीक है ना, दस एक्स्ट्रा नॉन ओपेक कंट्रीज भी हैं, वो इंक्लूड करके उन्होंने ओपेक प्लस बनाया है। तो वो जो दस कंट्रीज है ना, वो कौन कौन सी कंट्रीज है वो आपको बता दूं। वो है Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan and Sudan. ये दस कंट्रीज और ऐसी कंट्रीज हैं जो मिल जाती हैं जब ओपेक कंट्रीज के साथ, तो बन जाता है आपका ओपेक प्लस। तो ये आपको थोड़ा जानना जरूरी है। I hope you got clarity, इसको याद रखना। आगे देखते हैं क्या न्यूज आइटम है। तो यहाँ पर the democratic backsliding of India के बारे में हम देख लेते हैं। तो 2016 से लेकर के 2020 के बीच में अभी एक रिपोर्ट आई जिसने ये बताया है कि जो अथॉरिटेरियनिज्म है, अथॉरिटेरियनिज्म है मतलब एंटी डेमोक्रेटिक जो नेचर है, कंट्रीज एंटी डेमोक्रेटिक नेचर यानी कि अथॉरिटेरियनिज्म की तरफ ज़्यादा बढ़ रही हैं और डेमोक्रेसी की तरफ कम कंट्रीज बढ़ रही हैं। तो पहली चीज़ तो आपको याद रखना है कि अथॉरिटेरियनिज्म की तरफ ज़्यादा कंट्रीज जा रही हैं और डेमोक्रेटिक कंट्रीज की तरफ कम कंट्रीज जा रही हैं, ठीक है ना। तो मार्च 2021 में स्वीडन का we them institute है, स्वीडन का कौन सा we them institute, ये डेमोक्रेसी के रिगार्डिंग एक इंडेक्स निकालता है। इन्होंने कहा कि इंडिया एक इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी है। We them institute Sweden का इंस्टीट्यूट है जिसने मार्च 2021 में अपनी कोई डेमोक्रेसी इंडेक्स निकाली थी, उसमें इन्होंने कहा कि इंडिया एक इलेक्टोरल ऑटोक्रेसी है। फिर फ्रीडम हाउस एक और ग्रुप है फ्रीडम हाउस, उसने इंडिया को बोला कि इंडिया पार्टली फ्री है, ठीक है ना, इंडिया को पार्टली फ्री बोला था फ्रीडम हाउस ने। अब एक और स्वीडिश थिंक टैंक ही है जिसका नाम है International Institute for Democracy and Electoral Assistance, I D E A, IDEA जिसको बोलते हैं, इंटरनेशनल आइडिया बोलते हैं, International Institute for Democracy and Electoral Assistance, यानी कि इंटरनेशनल आइडिया जो इंस्टीट्यूट है, ये स्वीडन का इंस्टीट्यूट है, इसने कहा है कि India is the major backslider democracy, major decliner, है ना, तो एक्चुअली इसने आइडिया ने एक रेटिंग निकाली, एक रिपोर्ट निकाली, इसका नाम है global state of democracy report 2021। Global state of democracy report 2021 निकाला है, जीएसओडी जिसको बोलते हैं, global state of democracy 2021 report. इसके अंतर्गत इंडिया जो है वो मेजर डिक्लाइनर है। इसके साथ इंडिया के साथ ब्राजील और यूएसए भी मेजर डिक्लाइनर्स की कैटेगरी में आते हैं, ठीक है ना, ये आपको याद रखना है। जीएसओडी जो रिपोर्ट है और ये जो आइडिया ग्रुप था इंटरनेशनल, इसका जो फाउंडिंग मेंबर्स में इंडिया था, याद रखिएगा, India was one of the founding members of the first reports. जब फर्स्ट रिपोर्ट या फर्स्ट टाइम ये आ रहा है तो ये फाउंडिंग मेंबर में भी था। एंड uh, इस ग्रुप का ये कहना है कि इंडिया जो है मेजर बैकस्लाइडर है डेमोक्रेसी में। तो that is thing, that is the thing which has been mentioned in this article. I hope you got clarity regarding that. तो ये आपको समझ में आ गया होगा। I hope you got clarity. Owing up to criminalisation in politics. अब यहाँ पर ऑथर ने सुप्रीम कोर्ट का 2020 फरवरी का एक जजमेंट बताया है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि आ, सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि अब जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनको आ, कुछ चीज़ें मतलब कि निकाल के दिखानी पड़ेंगी। क्या क्या चीज़ें, जैसे कि पार्ट, पार्टीज को ये बताना पड़ेगा कि क्यों ऐसे कैंडिडेट को लिया गया है जिसके अगेंस्ट क्रिमिनल केसेस थे, क्या उनके पास कोई और ऐसा कैंडिडेट नहीं था जिसके पास क्रिमिनल केसेस नहीं थे। और ये चीज़ बताने से अगर पॉलिटिकल पार्टीज मतलब कि नहीं बता पाती हैं तो इसको कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट माना जाएगा। क्या क्या चीज़ें, पहला है each candidate shall submit and a sworn affidavit giving financial details. पहली तो फाइनेंशियल डिटेल्स और क्रिमिनल केसेस दोनों के लिए उनको एफिडेविट जमा करना पड़ेगा। दूसरा है each candidate shall inform the political party in writing of the criminal cases against him और हर, तो क्रिमिनल केसेस की जानकारी रिटर्न में देनी पड़ेगी। तीसरा है the party shall put up on its website and its social media as well as publish in newspaper the names and details of such candidate. तो उनको न्यू, न्यू ये करना पड़ेगा। एक्चुअली क्रिमिनलाइजेशन जो पॉलिटिक्स में बढ़ता है क्यों बढ़ता है? Because of the money and muscle power. क्या होता है अभी, अभी भी हमारे देश में जो चुनाव जीते जा रहे हैं ना, वो दो चीज जीते जा रहे हैं, मनी प्लस मसल, दो एम है, है ना। यहाँ पे मनी प्लस मसल, जिसके पास ज़्यादा पैसा है और जिसके पास ज़्यादा पावर है वो दोनों ही चुनाव जीत सकते हैं, ठीक है। तो ये जो मनी एंड मसल पावर है इसको ख़त्म करने के लिए बहुत सारे सुझाव आए गए, है ना, लेकिन अभी तक वो चीज़ कम नहीं हुई है। इनफैक्ट मैं अगर फैक्ट्स की बात करूँ तो 2004 में 24% मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट के अगेंस्ट क्रिमिनल केसेस थे। 2009 की पार्लियामेंट में जब देखा जाएगा तो 30% हो गए, 2014 में 34% हो गए और 2019 में 43% हो गए। तो ये 43% अभी भी एमपीज ऐसे हैं इंडिया में जिनके अगेंस्ट क्रिमिनल केसेस हैं, मतलब criminals are actually criminal cases. अब आप सोच लो 43 मतलब 100 में से 43 एमपी ऐसे होंगे जहाँ पे क्रिमिनल केसेस होगा, ठीक है ना। तो यहाँ पे ऑथर ने कहा है कि ये इसको रोकने के लिए ठीक है अच्छी मुहिम है, रुकेगा नहीं लेकिन अच्छी मुहिम है। दूसरी चीज़ इन्होंने एक और चीज़ कही कि जो वोटर है उसका विजिलेंट होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप पढ़ो समझो उसके बाद ही वोट दो, आपका वोट प्रीशियस है, उसको इस तरीके से वेस्ट ना करें, तो बी विजिलेंट। और ये जैसे कई लोग शराब, कंबल ये सारी चीज़ें बेच करके फ्री बीज दे करके आपको उलझाने की कोशिश करते हैं, तो उनसे बचें। और वोट हमेशा आप पाँच साल के भले को देख सोचते हुए करें, है ना, अपने क्षणिक भले को देखते हुए ना सोचें। That is it for the day. Keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.